हेलो, नमस्ते जी, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और त्योहारों का सीज़न ख़त्म हो गया है तो अब शादियों का सीज़न शुरू हो गया है। और ये कुछ झलकियाँ हैं, हम एक शादी में गए थे यहीं मोदी नगर में ही, तो उसकी कुछ झलकियाँ हैं। ये जिनके साथ गए थे और जो ये वहाँ पे मिले, ये सब वही हैं। और फिर हम गए थे गृह प्रवेश में, तो मैं उनके लिए गिफ्ट लेके गई थी ये तुलसी का पौधा, जो मैंने गमले बनाए हैं वही वाले। और जा रहे हैं, वेट कर रहे थे दीदी का, दीपा दीदी नहीं आई हैं तो साइड पे खड़े होकर वेट कर रहे थे उनका। दीदी और मैं साथ गए थे। तो ये, ये वहीं की कुछ झलकियाँ हैं। उन्होंने सुंदरकांड करवाया था और गृह प्रवेश भी था और उनके बच्चे का बर्थडे भी था। तो मुझे सबसे बेस्ट गिफ्ट, मतलब कपड़े वगैरह तो लेके ही गए थे, वो तो लेके ही जाते हैं, लेकिन मुझे लगा कि मुझे तुलसी का पौधा लेके जाना चाहिए, तो मैं उनके लिए तुलसी का पौधा लेके ही गई थी। और वहाँ उसे देख के सब बहुत खुश हुए। पूजा में भी रखा और माता रानी उन पर अपनी कृपा बनाए रखें। तो ये जो बेटा बैठा है ये दीदी का बेटा है, बड़ी नंद के यहाँ था सुंदरकांड, दीदी का बड़ा बेटा है। और ये रेड कलर की साड़ी में इसकी पत्नी है। तो इन्होंने इन्होंने ही अपना मकान बनाया है। और अभी मैं गई हूँ दरबार में प्रसाद चढ़ाने के लिए और मत्था टेकने के लिए। ये सब बैठे हैं सुंदरकांड के लिए और बस अब शुरू होने वाला है सुंदरकांड, मतलब पूजा चल रही है, उसके बाद शुरू होगा। सब पूजा ही चल रही है अभी, सब अपना अपना प्रसाद चढ़ा रहे हैं।
ऐसा वर दे दे गुणगान करूँ तेरा, इस बालक के सिर पे गुरु हाथ रहे तेरा।
जय राम जय जय राम। श्री राम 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 जय राम जय जय राम। दीन दयाल बिरुद सब भारी।
और अब काम शुरू हो जाता है घर की साफ़ सफाई का। साफ़ सफाई से मतलब दिवाली से अब तक जो थोड़ा बहुत काम है वो तो करते ही रहे हैं, लेकिन अब मैंने जो चादरें वगैरह दिवाली पे बिछाई थी वो अभी तक चेंज नहीं की थी, क्योंकि छोटे बच्चे तो बहुत हैं नहीं, तो इसलिए ज़्यादा गंदा नहीं हुआ था। तो काफ़ी दिन मेरा लगभग चल गया है वो। तो अब मैंने सारे चेंज कर दिए हैं और जो मतलब न्यू बेडशीट वगैरह है उन सबको अब मैं धो के रख दूँगी। और जिस दिन मैं ये कर रही हूँ उस दिन मैंने सुबह ही बहुत सुबह मशीन लगा दी थी, क्योंकि कुछ कपड़े मैंने रात को ही निकाल के रख दिए थे जो धुलने के लिए, तो मशीन लगा दी थी। ऊपर मशीन चल रही है और मैं नीचे अपना ये अब इनके बेड की मतलब बेडशीट वगैरह सेट कर दूँगी, बैठक में भी और यहाँ भी।
बैठक का तो बल्कि मैंने सूट भी नहीं किया, भूल गई। बस रूम में ही कैमरा लगाया था कि सब जगह का सूट करूँगी, लेकिन फिर पता नहीं क्या काम याद आ गया, वो करने लग गई तो वो सूट करना भूल गई। लेकिन मैंने मतलब सभी कमरों की बेडशीट वगैरह सब चेंज कर दिए कुशन वगैरह। तो एक दो जगह के जहाँ पे मतलब तीन चार जगह लग रहे हैं तो एक आध जगह के नहीं भी किए हैं, वो बाद में हो जाएँगे, इतने ज़्यादा गंदे नहीं हैं। जब ज़्यादा छोटे बच्चे होते हैं तो जब ज़्यादा जल्दी गंदा हो जाता है। तो बस ऐसे ही है। और अभी बिल्कुल सिंपल सी मैंने एक बेडशीट बिछा दी है और ये ऐसे ही तैयार कर दिया है रूम। और इसे साइड टेबल को भी मैं टाइम टू टाइम सेट करती रहती हूँ, क्योंकि अगर हम नई चीज़ों को अपनी जगह रखेंगे कि जहाँ जिसकी जगह है तो फिर ज़्यादा फैला हुआ लगता है घर। और ये बेड साइड पे मैं मॉइस्चराइज़र वगैरह रखती हूँ, क्योंकि रात को कई बार ऐसा होता है हाथों पर मॉइस्चराइज़र लगाना होता है, लाने के आलकस में हम नहीं लगाते, तो इसलिए मैं बेड साइड रख लेती हूँ। जब सोते हैं तो तभी लगा के सो जाती हूँ, क्योंकि हाथ सर्दियों में हाथ थोड़े कड़े से हो जाते हैं। और ये मशीन चल रही है और कपड़ों का पूरा ढेर है, दो बार धुल चुके हैं, एक बार धुल रहे हैं और अभी भी बेडशीट पड़ी है और बहुत सारे कपड़े और हैं और अभी पायदान वगैरह भी आ जाएंगे। और ये काम में मतलब मशीन तो लगभग सात बजे से चल रही है और अभी टाइम हो रहा है नौ बजे, नौ बज रहे हैं। इस बीच मैंने अपना नहाना और पूजा वगैरह सब कर लिया है और नाश्ता भी बन गया है। तो अभी रेनू के आने से पहले पहले इतना काम मैंने कर लिया। अब रेनू आएगी तब देखते हैं और क्या क्या काम होगा। अब मैं सोच रही हूँ कि सारे पायदान वगैरह जो भी रग्स वगैरह बिछाए हुए थे वो सब भी धो दूँगी, क्योंकि आज तो लगी हुई है मशीन, धूप अच्छी है तो सारा ही काम निमट जाएगा। और करने से ही होता है, ऐसा तो है नहीं भाई छोड़ दो तो फिर ऐसे तो पड़ा ही रहेगा। चीज़ों को जितना हमें लगता है कि ख़रीदना ज़रूरी है उतनी उनकी देखभाल भी ज़रूरी है। तो नए कपड़े जो उतारे होते हैं उनको धो के अच्छे से मतलब तह वह लगा के और सेट करके रखना भी होता है। तो अभी पहले तो ये धुल जाएं, अच्छी धूप है तो अच्छे से सूख जाएंगे, क्योंकि रखने वाले कपड़े हैं सारे। तो अभी मैं इनको धो लेती हूँ। और जल्दी नहाने के बाद ऐसा होता है कि फिर आप काम में लगे हुए हैं तो आपको ये नहीं रहता कि भाई अभी पूजा नहीं हुई है तो खाना नहीं खा सकते अभी, जैसे पूजा करके ही खाना खाते हैं। तो मैं सुबह जल्दी जिस दिन मुझे ज़्यादा काम करना होता है उस दिन, हालांकि नहा तो मैं मतलब आठ बजे तक पूजा हो ही जाती है, लेकिन फिर भी जिस दिन ये होता है कि ज़्यादा काम है उस दिन मैं और जल्दी कर लेती हूँ। फिर पूरा दिन अपना काम करते रहो, भूख लगी है तो कुछ खा भी लो, तो ऐसा बर्डन सा नहीं पड़ता। तो बस मैंने यही किया कि सारा काम निपटा के मैं तब ऊपर आई। तो अब यहाँ पे आराम से सारे कपड़े वगैरह धुल लूँगी।
और साथ साथ सुखा के रखती जा रही हूँ टब में, सारे इकट्ठे करके सुखा दूँगी क्योंकि धुलने में भी बाकियों को टाइम लगेगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कपड़े हो रखे हैं। और कुछ थोड़ा आना जाना सा लग रहा था तो इसलिए मशीन में वैसे उसी दिन लगाती हूँ जिस दिन बेडशीट वगैरह, सोफ़े के कवर वगैरह चेंज करती हूँ, क्योंकि मेरे और पायल के कपड़े होते हैं तो मैं हाथ से ही धो देती हूँ, ऐसा नहीं है कि रोज़ मशीन लगाती हूँ। तो कभी ऐसा होता है कि हफ्ते में या दस दिन में एक बार मशीन लगा ली जिस दिन चादरें वगैरह होती हैं, नहीं तो हाथ से ही हो जाता है काम कंप्लीट, उसी से धो देते हैं। कई बार ऐसा करते हैं हाथ से धो के मशीन में सुखा देते हैं। और देखो ये सारे पायदान वगैरह सारे रग्स वगैरह आ गए हैं, तो इन्हें भी मैं धो दूँगी सबको। कुछ तो हाथ से धुलेंगे, कुछ मशीन से धो दूँगी, कुछ वैसे ही सर्फ साबुन लगा कर ब्रुश लगाऊँगी। तो ये काम तो चलता ही रहेगा, काफ़ी ज़्यादा कपड़े हैं तो पहले देखती हूँ कि इन वाले कपड़ों को सुखा आती हूँ। और अभी मैं यहाँ पे ढूंढ रही थी कुछ, मेरे को मिल नहीं रहा था, पता नहीं क्या था मुझे मिल नहीं रहा था। तो मैंने सोचा चलो पहले ये जो कपड़े धुल गए हैं इन्हें ही सुखा आते हैं, बाकी बाद में देखेंगे। अब ये चादर भी मेरी सूख के तैयार हो गई है ड्रायर में, तो पहले मैं इनको सुखा के आऊँगी, उसके बाद फिर बाकी झकोलूँगी कपड़े, क्योंकि इनमें तो काफ़ी टाइम लग जाएगा मेरे को धोने में। इतना तब तक इनमें हवा निकल जाएगी अच्छे से, ऊपर सुखाने की जगह भी हो जाएगी। सारे एक साथ सुखाने में मैंने दो ऊपर दो तरफ तार बांध रखे हैं। तो चलिए पहले इनको मैं सुखा के आ जाती हूँ। और सुखाने के बाद फिर मैंने वीडियो नहीं बनाई क्योंकि काम इतना ज़्यादा था, बार बार फ़ोन के पानी के हाथ लगाना मुझे ठीक नहीं लगा, तो बस फिर मैंने एक तरफ रख दिया था फ़ोन, फिर नहीं चलाया। अब ये नेक्स्ट डे है, नेक्स्ट डे भी नहीं है, थर्ड डे है। तो जिस दिन मैंने फिर ये कपड़े सेट करे, मतलब बेड में लगाए, बाकी सारों पर प्रेस वगैरह करके रख दिया जो डेली वगैरह के थे, इन पर भी जिन पर प्रेस होनी थी उन पर प्रेस कर दिया, जो बिना प्रेस के थे उनको ऐसे ही तय अच्छे से लगा दिया। और दिवाली पे क्या होता है, ये अच्छा नहीं लग रहा, ये निकालो तो थोड़ा सा ना अस्त व्यस्त हो जाता है। इस बेड में मेरे ना सारे यही रहते हैं, bed cover, sofa cover, cushion cover, तो इस बेड में और कुछ नहीं है, केवल यही कपड़े हैं बिछाने के, मतलब ऐसे ही चादरें वगैरह, बेडशीट, सिंगल बेडशीट, सब यही चीज़ें रखी हैं इसमें। तब इनको बस मैं सेट करके रख दूँगी अच्छे से। और जो ये दीवान का सेट है इसको मैं पूरा पॉलीथीन में ही करके रखूँगी। ये थैला मैंने निकाल लिया बाहर, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जाना पड़ता है तो नीचे दब जाता तो दिखाई नहीं देता, तो ये भी सब सेट करके रख दूँगी। इचल बिचल सा हो जाता है ना काम त्योहारों में। और ये वाला दीवान सेट मैंने इसी दिवाली ख़रीदा है।
और अच्छी चीज़ आप एक बार ख़रीद लिए, वो आपके साथ ना सालों साल बनी रहती है। तो ये वाला दीवान सेट मैं अब की बार लेके आई हूँ और मैंने कई सालों बाद दीवान सेट ख़रीदा है, क्योंकि मैं अच्छी चीज़ ख़रीदती हूँ, चाहे थोड़ी ख़रीदूँ। तो और ये जो इसी पॉलीथीन में आया था तो मैंने तय प्रेस करके तय करके इसकी अच्छे से इसी में कवर करके रख दिया है, क्योंकि थोड़ा लाइट कलर है, कई बार ऐसा होता है गंदा हो जाता है, तो अपना जब भी बिछेगा इसी में से निकाल लेंगे। और जो ये रेड कलर वाला बिछा हुआ है ना, ये भी जहाँ से मैंने ये लिया था वहीं से मैं इसको लेके आई हूँ, मेरठ से। ये वाला भी मेरे साथ कम से कम पिछले दस बारह सालों से मेरे पास है और आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन आज भी ये ऐसा ही लगता है जैसा पहले दिन था, इतना अच्छा निकला है ये और ऐसा ही वो है जो मैं अब लेके आई हूँ। चीज़ें एक बार पैसा डालो लेकिन ऐसी ले लो जो जो आपके साथ सालों साल रहें और आपको ऐसा ना लगे कि पैसा वेस्ट हो गया। तो बस जी ऐसा ही जीवन चलता रहेगा, घर के काम चलते रहेंगे, घूमना फिरना चलता रहेगा। मिलती हूँ फिर नई वीडियो के साथ। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है तो। सभी को मेरी तरफ से राधे राधे। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ।